नमो नारायण, जय महाकाल, Jai Maa Baglamukhi. देखिए, आज का टॉपिक है कि शक्तियां परीक्षा कैसे लेती है। बहुत अच्छा टॉपिक है, इस पे पहले भी मैंने वीडियो बनाया है, लेकिन आज के वीडियो में मैं कुछ डिफरेंट बताने की कोशिश करना चाहता हूं और करूंगा भी। देखिए, सबसे पहला जो संकेत होता है वो होता है शक्तियां आपको डराती हैं। अब आप चौंक गए होंगे कि शक्तियां तो अच्छी हैं, वो आपको क्यों डराएंगी। सच बात है, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि जी हाँ, बिल्कुल आपकी जो अच्छी शक्ति होती है वो भी आपको डराती है। कैसे, इसको इस बात से समझते हैं। जब भी आप कोई भी काम करते हैं, यानी एग्जाम देते हैं परीक्षा में, तो आपका एक तरीका होता है कि पहले आप छोटा एग्जाम देते हैं, टेस्ट देते हैं, या आप कह सकते हैं कि कोई आप डिग्री कर रहे हैं, कोई डिप्लोमा कर रहे हैं, तो सेमेस्टर वाइज आप एग्जाम देते हैं। वहां पर आपको साल का एकदम से बर्डन नहीं दिया जाता है, आपको परखा जाता है, फिर आपको लास्ट में वो डिग्री मिलती है, डिप्लोमा मिलता है, यानी स्टेप बाय स्टेप आप करते हैं। तो धीरे धीरे अगर आपको परीक्षा का भय तो रहता है कि हाँ मैं डिग्री कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, लेकिन ये भय जो होता है वो पूर्णतः भय नहीं होता है कि मैं तीन साल का कोर्स करने जा रहा हूं, नहीं जी मैं चार साल का करने जा रहा हूं, मैं जो कोर्स कर रहा हूं अभी एक साल का ही मुझे भय है। तो उसी प्रकार से जो शक्तियां होती हैं वो आपको मारती नहीं, वो आपको डराती हैं। वो ये देखना चाहती हैं कि जो ये मेरा पुत्र है क्या वाकई में मेरे लिए इतना अच्छा साधक है, मेरी भक्ति कर रहा है, तो क्या इसके अंदर शक्तियां हैं। अब ये जो डराने का काम होता है ये ईश्वर नहीं करते हैं, ये उनके गण करते हैं। इसमें वो भी डरते हैं। डरते क्यों हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो साधक है भगवान को इतना याद कर ले कि मुझे पीछे कर ले। तो ये उसकी परीक्षा लेते हैं और एक खुशी में भी लेते हैं कि मेरा ये जो साधक है, जो मेरे प्रभु को याद कर रहा है, कहीं वाकई में अच्छा साधक है या ये धूर्त है। क्योंकि उसका काम होता है, उन गणों का काम होता है कि अच्छे भक्तों को ही ईश्वर तक मिलवाना। जैसे आप शिव जी भगवान की पूजा करेंगे तो नंदी जी द्वार पे ही बैठे रहेंगे, उनकी इजाजत के बिना आप जा नहीं सकते हो। जैसे आप bajrangbali की पूजा करेंगे तो हंड्रेड परसेंट उनकी जो गदा है वो वहां पर रक्षा करेगी और घुसने नहीं देगी आपको द्वार से। फिर आप कितने भी बड़े भक्त क्यों ना हो, अगर आपकी भक्ति सच्ची होगी तो आप घुस जाएंगे। यानी निश्चल मन है आपका, निश्चल काम है, आप आपके अंदर भावना अच्छी है तो आप घुस जाएंगे। तो शक्तियां आपकी डरा के परीक्षा लेती हैं और इस डरने में आपके अंदर डर तभी होगा जब आप कपटी होंगे, छल कपट वाले, आपके अंदर बेईमानी भरी है। अगर आप सच्चे साधक हैं तो डरने की जरूरत नहीं है। पहला तो नियम यही हो गया। दूसरी बात आप देखेंगे, सबके पहले आपको वो ऐश्वर्य वाली चीजों से, यानी भौतिक सुख सुविधाएं वाली चीजों से दूर कर देंगी। अब आप सोचे होंगे कि भगवान की भक्ति में तो ऐश्वर्य सुख मिलना चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल मिलेगा। इसके ऊपर मैंने बहुत वीडियो बनाए हुए हैं। आपको ये डिसाइड करना है दोनों में कि आपको भक्ति चाहिए कि आपको वैभव चाहिए। तो अगर आपको वैभव चाहिए है तो पहले छीना जाएगा और फिर इतना दिया जाएगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा, क्योंकि आपको आजमाया जा रहा है। जब आपको आजमाया जाता है तो आपको हर प्रकार से ठोका पीटा बजाया जाता है। तो सबसे पहले आपसे रुपया पैसा धन छीना जाएगा और उसके बाद इतना मिलेगा कि आप सोच भी नहीं पाते हैं।
जगतपति नारायण के पास जो बैकुंठ के स्वामी हैं, उनके पास इतना धन है कि कुबेर के ऐसे सहस्त्रों खजाने भी कम पड़ जाएंगे। तो आपको सब कुछ मिलेगा, बस आपकी भक्ति सही होनी चाहिए। तीसरी बात आती है कि आपके घर में कलह हो जाएगा, तो आप सोचोगे मेरे घर में कलह स्टार्ट हो गया जब से मैंने पूजा पाठ की, तो ये कलह नहीं हो रहा। इसमें दो बातें हैं, हो सकता है कि अच्छे चेहरे सामने आ रहे हों, हो सकता है कि उन लोगों के अंदर से निगेटिविटी हट रही हो, और हो सकता हो कि ईश्वर परीक्षा ले रहा हो कि देखो कलह होने के बाद ये इंसान इस भक्ति मार्ग से डिगता है कि नहीं डिगता है। अडिग रहेगा तो इस मेरा सच्चा भक्त है। जैसे प्रहलाद की कितनी परीक्षा ली गई थी, आंधी तूफान में भी नहीं वो हटे, और परिणाम आपके सामने है। नारायण साक्षात नारायण आए थे नरसिंह अवतार में और उनकी रक्षा की थी। तो अब आप समझ जाइए कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। अगली बात आती है कि आपका मन नहीं लगेगा, आपका बार बार मन जाएगा कि मैं मोबाइल चला लूं। ये क्या है? ये माया है। और जगतपति नारायण माया के ही देवता हैं, वो आपके ऊपर ऐसी माया करेंगे कि आप माया में खो जाओ, और इस माया में अगर आप खो गए तो आप गए, फिर वही बात आ गई, आपकी भक्ति सही है ही नहीं। तो पहले आपको बहुत बोला जाएगा कि अरे ये सब बेकार है पूजा पाठ, मैं सो जाता हूँ, मेरे दोस्त याद कर रहे होंगे, मैं खेल लेता हूँ, थोड़ी टीवी चला लेते हैं, थोड़ा पढ़ लेते हैं, थोड़ा मोबाइल चला लेते हैं, गेम खेल लेते हैं, ये सब आपको विमुख करेगा। तो इस प्रकार से भी जो माया होती है वो आपकी परीक्षा लेती है, आपको टोलती है, मटोलती है, हर प्रकार से आपको ठोकती है, बजाती है कि देखें ये चीजें हैं कि नहीं है। आप देखेंगे कि एक और बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट कि जब भी आप पूजा पाठ करने बैठोगे तो उसी समय कुछ ना कुछ एक ऐसा समय आ जाएगा, जैसे अगर आपने संकल्प ले लिया 21 दिनों का, 20 दिनों का, तो आपके पास ऐसा कुछ चीज आएगा कि आपको कहीं अपने से यहाँ से अपनी जगह पूजा घर से दूर जाना पड़ेगा। आप बोलोगे 10 दिन में नहीं कर सकता हूं, तो ये क्या है? ये माया है। या फिर आप पूजा पाठ करेंगे, कोई आपको बार बार आके डिस्टर्ब करेगा। अगर आपके घर सिंगल है, आप किराए पर रहते हैं, तो भी आपको डिस्टर्ब होगा। कहीं ठक फक की आवाज आ रही है, कोई मिक्सी चला रहा है, गाड़ियों की आवाज आ रही है, कोई बुला रहा है, कोई आपके पूजा घर में बेधड़क होकर चला जा रहा है। तो इन सब चीजों से आपको बचना है। कैसे बचना है वो आपका कर्तव्य है, वो ईश्वर का कर्तव्य नहीं है। यह आपका कर्म है कि कैसे इन चीजों से हट के भी, आप इन चीजों से पार करके भी अपने आप को प्रूफ करोगे कि मैं ही एक सच्चा भक्त हूं। ये सब चीजें जो हैं, ये सब चीजें आपकी जिंदगी में एक अड़चन के तरीके से हैं और हर इंसान के साथ होती है, इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन कैसे करना है, कैसे मैनेज करना है, ये आपके ऊपर, ये आपका कर्तव्य है, उस ईश्वर का कर्तव्य नहीं है। एग्जाम पे आप ही बैठोगे, आप ही परीक्षा में एग्जाम दोगे, उसके बाद जो रिजल्ट निकल के आएगा, जो आपको मार्कशीट मिलेगी, वही मार्कशीट ईश्वर है, वही आपका लक है, वही आपका भाग्य है। तो शक्तियां 100% परीक्षा लेती हैं, हर रूप से लेती हैं, हर ओर से लेती हैं, हर तरीके से लेती हैं। और कई कई जगहों मैंने ऐसा देखा है कि शक्तियां आपको डराती हैं नाग के रूप में, सांप के रूप में। आपको सपने आएंगे बुरे बुरे कि मुझे सांप घेर रहा है, मुझे दौड़ा रहा है, मुझे दिख रहा है, मुझे काट रहा है, मेरे अगल बगल है। तो दो लक्षण हो सकते हैं। एक हो सकता है कि आपकी कुंडली में राहु है, आप अपनी कुंडली को दिखाइए और उसको समझाइए, उसके उपाय करिए। और अगर नहीं दिख रहा है तो भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। साक्षात वासुकी सर्प आपकी रक्षा कर रहे हैं, आपको दर्शन दे रहे हैं, साक्षात भोलेनाथ आप पे कृपा बरसाने वाले हैं। तो अपनी भक्ति अच्छी रखिए, शक्ति आपको अपने आप मिलेगी। आप सभी लोगों का कल्याण हो। नमो नारायण, जय महाकाल, जय माँ बगलामुखी।